दोस्तों आज मन कर रहा है कि आपके साथ कुछ अनुभो कुछ फीलिंग को सेयर करें दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछली साल जब से आल्लाइन प्रसिछन का दौर शुरू हुआ उस समय जबकि सभी अध्यापकों के पास उस समय एंड्राइड मोबाइल भी नहीं थे आल्लाइन प्रसिछन का दौर शुरू हुआ जिसमें आपका जो है सबसे पहला प्रसिछन था उपचारात्मक सिछन उपचारात्मक शिच्षण पहला प्रसिच्षण से जिसका सम्चित आदेह आया था उसके पहले भी दिक्षा पोर्टल पर बहुत सारे प्रसिच्षण आ चुके थे विभिने जिलों में लोग उन प्रसिच्षण को कर चुके थे तबसे लेकर आज तक आनलाइन आफ़लाइन इतने परसिछण हुए कि परसिदी सिख्छक इनी परसिछणों में उलच करके रह गया अब उसे प्रसिच्छन के सिवा कुछ दिखाई ही नहीं पड़ता लेकिन इन प्रसिच्छन का क्या फाइदा जहां हमें इसका उप्रोक करना चाहिए जिनको इस प्रसिच्छन का लाब मिलना चाहिए वो तो हमसे दूर हैं अर्थात हमारे विद्यालियों के बच्चे और अब प्रसिच्छन की संख्या इतनी ज्यादा हो गई है इतनी अधिक हो गई है कि अब उन प्रसिच्छन में क्या सिखाया गया क्या बताया गया उनको याद रख पाना भी संभो नहीं है क्योंकि दोस्तों कोई भी ग्यान तभी स्थाई होता है जब आप उसका अभ्यास करते हैं और जब आपको अभ्यास करने का मौका ही नहीं मिलता है तो वह ग्यान जो है छीन हो जाता है तो इतने धेर सारी प्रसिछण जो हो चुके हैं और उनमें सिखाई गई बातें उनमें कही गई बातें जब अब भ्यास में नहीं है तो धिरी-धिरी करके छीण होती जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात है कि रही जो भैका बाताबरण बनाया गया है भायका बातावरण क्यों बनाया जाता है इसे आसानी से भी तो बिना किसी घर्षन के भी तो कराया जा सकता है बताया गया था कि आप पास्बुक बनेगी पास्बुक में आपके सारे प्रसिछन की इंट्री होगी पास्बुक तो बनी दिख्षा पर लेकिन उसमें नौ या दस ही प्रसिषण क्यों आखिर बाकी प्रसिषण उस पर अंकित क्यों नहीं है क्या बाकी सारे प्रसिषण बेकार है दोस्तों ऐसे ये प्रस्न है जो मन में उठते रहते हैं लेकिन इन प्रस्नों का कहीं कोई हल नहीं दिखता आ ये दिखाता है आपको एक ऐसा ही समचार हमारे आपके उल्जनों से कुछ और लोग भी रूबरू हो रहे हैं ऐसा ही समचार कुछ निकल करके आ रहा है आप देख पा रहे हैं दोस्तों या एक पेपर की कटिंग है जो हमारी उल्धनों को साजा कर रहा है आनलाइन आफलाइन प्रसिछण में उलज कर रह गए परसिदिय सिक्षक सिक्षकों को दे दी इतनी ट्रेनिंग की अब याद रखना हो रहा मुश्किल या पेपर कानपुर का है पिछले कई माह में परसिदिय सिक्षकों को इतनी आधिक ट्रेनिंग दे दी गई है कि आप सिक्षण के दोरान इनको लागू करना एवं इनके सबक को याद रखना सिक्षकों के लिए काफी मुश्किल होने लगा है नाम नच आपने की सर्थ पर सिक्षकों ने बताया कि इतने अधिक आनलाइन वा आफलाइन प्रसिद्षण सत्रों का लगातार जारी रखना समझ से परे है प्रसिद्षण से हासिल किये गए सबक को कक्षा में कैसे लागू किया जाए अब इसकी चुनोती है बेसिक सिच्षा विभाग ने पिछले वर्स मार्च में निष्ठा नामक पांच दिवसी प्रसिच्षण कारिकरम की शुरुवात की थी बी आरसी में आयोजित हुए इस प्रसिच्छन कारेकरम के दोरान ही कॉरोना वाइरस के प्रसार के जलते प्रसिच्छन कारेकरम इस्थकित हो गया इसके बाद विभाग ने प्रसिच्छन को आनलाइन मोड में करते हुए 18 माडिवूल पर आधारित कर दिया प्रतेख माडिवूल 3-4 घंटे का था निर्धारित समय में इन 18 माडियूल के आनलाइन ट्रेनिंग करने के बाद सिक्षकों को अन्ने 25 आनलाइन प्रसिछन कारिक्रमों को पूरा करने का दाईत सौपा गया प्रतेग प्रसिछन कारिक्रम को पूरा करने के लिए समय भी नियत किया गया लगभग हर अपते दो प्रसिछन पूरा करने का लक्ष दिया गया कुछ महीनों में ही दर्जनों प्रसिचन कारिक्रम जोईन करने के बाद सिख्षकों ने सवाल उठाना शुरू कर दिया कि आखिर इन प्रसिचनों से सीखेगे सबक को सिच्चन प्रक्रिया में लागू तो करने दिया जाए विभाग ने बिद्याले नेत्रित्वा समेकित सिख्षा समेत अन्य आफलाइन प्रसिछन कारिकरम भी आयोजित किये हैं अमी 31 मार्च तक इन ट्रेनिंग सत्रों को पूरा करने की अवधी निर्धारित की गई है विभाग ने आफलाइन ट्रेनिंग के अलामा नियमित अन्तराल पर यूटूब सत्रों का भी आयोजन कर सिख्षकों को सिशन पूरे कराये गए मार्च आते ही आफलाइन ट्रेनिंग का दौर भी जारी हुआ कई बलाकों में आधारसला क्रियानिवेन प्रिंट रिच वा समरिद माडेवल तता NCRT आधारित प्रसिछन सत्रों का भी दौर जारी था लेकिन होली के चलते फिलहाल इन प्रसिछनों को इस्तगित कर दिया गया है दोस्तों कहीं न कहीं इस पिपर में जो कहा गया है और जो पीड़ा उठाई गई है वो बिलकुल सत्र है किसे एक सत्र में इतने धेर सारे प्रसिछन को सच में याद करना बहुत ही मुश्किल हो गया है जबकि उसका प्रियोग नहीं हो पा रहा है अगर विद्यालें हमारे खुले होते और हमारे बच्चे आते होते और हम बच्चों के साथ प्रसिछन में सीखी कई बातों का अभ्यास करते कराते तो निश्चीत रूप से यह प्रसिछन हमारे लिए लावकारी सिद्ध होता लेकिन बच्चे आ नहीं पा रहे हैं प्रसिछन पे प्रसिछन मिल रहा है तो यह प्रसिछन जो है किसके लिए और क्यों क्योंकि जब तक बच्चे नहीं होंगे हम इन प्रसिच्छन का उप्योग कैसे कर पाएंगे और ज्यादा दिन तक अगर प्रसिच्छन का उप्योग नहीं कर पाएंगे तो ये प्रसिच्छन दिमाग से वासा उठ हो जाएंगे गायब हो जाएंगे फिर इन्हें याद रखना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि किसी भी ग्यान को जब तक अभ्यास में नहीं लाया जाता वह ग्यान धीरे-धीरे छीन्ड होता चला जाता है तो यही कहना है दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके साथ अपनी पीडा को सेयर करना था अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करिएगा मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में नमस्कार